नमस्कार, मैं प्रोफेसर राम बख्श, भारतीय भाषा केंद्र, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, नई दिल्ली। आज हम समकालीन साहित्य चिंतन में साहित्य की सौंदर्य शास्त्रीय दृष्टि, इसका अध्ययन करेंगे। इस पाठ को पढ़ने के उपरांत आप सौंदर्य शास्त्र की अवधारणा से परिचित हो सकेंगे। साहित्य के काव्यशास्त्रीय अध्ययन एवं सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन के पार्थक्य को स्पष्ट कर पाएँगे। सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन की दिशाओं से भी परिचित हो सकेंगे और साहित्य के मूल्यांकन में सौंदर्य शास्त्र की महत्ता जान सकेंगे। समकालीन साहित्य चिंतन में हम साहित्य की विविध दृष्टियों का अध्ययन करते हैं और इन दृष्टियों से साहित्य का स्वरूप तय होता है और हमारी ये समझ भी बढ़ती है कि साहित्य क्या है, कैसा है और इसका मूल्यांकन कैसे किया जाना चाहिए। साहित्य के सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन को जानने के लिए पहले सारे अध्ययन की जो पद्धतियाँ, प्रारंभिक अध्ययन की जो पद्धतियाँ हैं, इन पद्धतियों से भी हमें परिचित होना चाहिए। आप सब जानते हैं कि साहित्य एक जनतांत्रिक विधा है। कोई भी व्यक्ति जो साक्षर है, जो पढ़ा लिखा है, वो साहित्य पढ़ लिख सकता है। लेकिन शिक्षित होना भी, साक्षर होना भी साहित्य के लिए अनिवार्य नहीं है। निरक्षर व्यक्ति भी, जिसको पढ़ना लिखना नहीं आता, वो भी लोक साहित्य का अध्ययन कर सकता है और लोक साहित्य का मर्मज्ञ वो हो सकता है। इसी तरह से नाटक जो है कोई भी व्यक्ति देख सकता है, फिल्म कोई भी व्यक्ति देख सकता है। तो ये जो पाठक होता है, ये पाठक अपनी प्रतिक्रिया भी व्यक्त करता है। वो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ देख रहा होता है और देखा और रख दिया या सुना और रख दिया। वो सुनने के बाद में वो ये कह सकता है कि मुझे ये कृति अच्छी लगी, मुझे ये कृति अच्छी नहीं लगी। रामचरित मानस का ये हिस्सा मुझे अच्छा लगा और सूरदास का ये हिस्सा मुझे अच्छा नहीं लगा। गोपियाँ जो बहस करती है वो मुझे अच्छी लगी और उद्धव जो बात कहते हैं उससे मैं सहमत नहीं या मैं सहमत हूँ, जो भी आपकी पाठक की प्रतिक्रिया। इसको हम, ये साहित्य के अध्ययन की सबसे प्रारंभिक विधि होती है और इसको हम कहते हैं पाठ की प्रतिक्रिया। और ये पाठ की प्रतिक्रिया किताब के पांच पन्ने पढ़ करके वो रख देता है, ये भी पाठ की प्रतिक्रिया में आता है। आप पुस्तकालय में जाते हैं और एक किताब उठाते हो और फिर उसको आपको लगता है कि मुझे ये नहीं पढ़नी और फिर आप दूसरी पढ़ा देते हो। ये भी एक तरह के साहित्य के बारे में दृष्टि होती है। हर पाठक के पास अपनी एक राय होती है और वो राय को क्यों वो आपकी ये राय बनी, क्यों आपको रामचरित मानस पसंद है और या क्यों पसंद नहीं है, क्यों आपको सूरदास पसंद है या कबीर पसंद है या घनानंद पसंद है या कोई भी कवि पसंद है या नहीं, इसका कारण देने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए ये प्राथमिक स्तर होता है और जो साहित्य का पाठक नहीं होता वो आगे चल कर के साहित्य की आलोचना, शास्त्र और सौंदर्य शास्त्र के स्तर पर भी वो एक कमज़ोर व्यक्ति माना जाएगा। इसलिए ये पहली जो साहित्य के अध्ययन की सीढ़ी है, पाठ की प्रतिक्रिया। और सजग पाठक की जो विवेकवान प्रतिक्रिया होती है वो आलोचना होती है। आलोचक के पास साहित्य की एक समझ होती है, एक अवधारणा होती है और उसके मन में ये होता है कि एक अच्छे साहित्य को ऐसा ऐसा होना चाहिए, और तब वो उसका विश्लेषण करता है कि मेरी समझ से जो ये साहित्य है, जो हमारे सामने कृति प्रस्तुत हुई, इस कृति में ये ये कमियां हैं और अगर रचनाकार इसको इस तरह से लिखता, या जैसे जैनेन्द्र कुमार ने गोदान की आलोचना की कि प्रेमचंद का गोदान यदि मैं लिखता, इसी तरह हर आलोचक ये देखता है कि अगर इस रचना को मैं लिखता, और तब वो अपना भी वो साक्ष्य देता है और उस कृति के गुण दोष का विवेचन भी करता है और सामने उसके कृति रहती है और तब वो कहता है कि ये रचना के बारे में मेरी ये राय है। ये जो राय होती है ये आलोचना होती है। इसी तरह साहित्य के अध्ययन की एक विधि होती है जिसको हम लोग कहते हैं इतिहास। इतिहास में हम उसका कालक्रम निर्धारित करते हैं, स्थान निर्धारित करते हैं। मसलन बहुत जगह पर उद्धृत है और आप सब जानते हैं कि प्रेमचंद ने प्रेमाश्रम में किसानों का चित्रण किया और वो पहले का उपन्यास है, गोदान बाद का उपन्यास है। तो ये समय बड़ा महत्वपूर्ण है और हम उसका निश्चित कर देते हैं कि प्रारंभिक उपन्यास ये, बाद का उपन्यास ये, कफन कहानी उनके बाद के दिनों की है और बाकी कहानियाँ जो पहले की है। तो ये जो समय है, ये समय के साथ में किसी रचना को देख करके और रचना का जो पूर्वापर क्रम निर्धारित होता है, ये पूर्वापर क्रम का जो निर्णय है वो साहित्य का इतिहास में होता है। ये भी साहित्य के अध्ययन का एक हिस्सा। तो जो पाठक की प्रतिक्रिया, फिर आलोचना और फिर इतिहास। उसके बाद में एक और सीढ़ी ऊपर उठते हैं, तब हर विधा का, हर साहित्य का एक शास्त्र होता है, जिसको हम कहते हैं कि ये काव्य शास्त्र है या साहित्य शास्त्र है। साहित्य शास्त्र में ये विचार होता है कि कोई रचना क्यों साहित्य है। जैसे विश्वनाथ, आचार्य विश्वनाथ ने कहा रसात्मक वाक्यम काव्यम, रसात्मक वाक्य जो होता है वो काव्य होता है। अब रसात्मक वाक्य क्या है, कैसा है, कैसा होता है, वो अलग बात हुई। यहाँ पर उन्होंने एक, एक राय दे दी जो वाक्य रसात्मक नहीं है, जो वाक्य सिर्फ सूचनात्मक है, जो वाक्य सिर्फ जानकारी देता है, वो साहित्य की श्रेणी में नहीं आता। दूसरे आलोचकों ने कुछ दूसरी बात कही और इस तरह साहित्य कल्पना की उड़ान होती है या नहीं होती, ये जो ये जो सिद्धांत होता है। और भारतीय और पाश्चात्य काव्य शास्त्र में इन काव्य शास्त्रियों की और साहित्य चिंतकों की एक लंबी सूची है जिनके आधार पर हम ये जानते हैं कि हमारा साहित्य शास्त्र या काव्य शास्त्र क्या है। उसी में अलंकार संप्रदाय, रीति संप्रदाय आदि जितने भी चिंतक हैं, या यथार्थवाद, अति यथार्थवाद, बिंबवाद, जो साहित्य के जितने ये मान्यताएं हैं जो सिर्फ साहित्य तक सीमित है और साहित्य के शास्त्र चिंतन पर बल देती है, वो साहित्य का काव्यशास्त्रीय अध्ययन।
अब इससे भी जब हम आगे बढ़ते हैं तब सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन की बारी आती। अब सौंदर्य शास्त्र क्या होता है और किस तरह का सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन काव्य शास्त्र से अलग है या आलोचना से अलग है या पाठ की प्रतिक्रिया से उसे अलग है, इसे हम अब देखते हैं। जर्मन दार्शनिक बाउमगार्टन ने 1750 ईस्वी में ज्ञान के एक नए शास्त्र सौंदर्य शास्त्र की नींव रखी। ये सौंदर्य शास्त्र अंग्रेजी में जिसको एस्थेटिक्स कहते हैं। पश्चिम में ये पश्चिम की अवधारणा है और पश्चिम में ये माना जाता है कि बुद्धि में जो है वो ज्ञान बुद्धि का कार्य है। तो बुद्धि के द्वारा, तर्क के द्वारा, विश्लेषण के द्वारा हम जो है ज्ञान प्राप्त करते हैं। तो सौंदर्य शास्त्रियों ने, कुछ चिंतकों ने विचार किया कि कुछ ऐसा ज्ञान भी होता है जो हमें इंद्रियों से प्राप्त होता है। मसलन हमने देखा, हमने छुआ, हमने सुना, तो ये जो हमारी पांचों ज्ञानेंद्रियां हैं, ये पांचों ज्ञानेंद्रियों से भी तो हमको ज्ञान मिलता है। इसमें किसी तर्क वितर्क की ज़रूरत नहीं। किसी को कोमल पसंद है तो उसको कोमल वाला अच्छा लगेगा, किसी को कर्कश स्वर स्वर पसंद नहीं है तो वो उसकी पसंद, उसकी जानकारी भी मिलती है। तो ये जो ज्ञान होता है, जो हमें इंद्रियों से प्राप्त जो ज्ञान होता है, इस ज्ञान को भी ज्ञान की श्रेणी माना जाएगा। और इस ज्ञान का जो अध्ययन होएगा वो जिस शास्त्र के द्वारा होएगा वो शास्त्र सौंदर्य शास्त्र है। इसलिए सौंदर्य शास्त्र पश्चिम में दर्शन शास्त्र की शाखा के रूप में विकसित हुआ। वो उसका काव्य शास्त्र से, कविता की तरफ से उसका विकास नहीं हुआ, बल्कि दर्शन से वो एक नीचे आया कि दार्शनिक जो तर्क वितर्क करते हैं उससे अलग इंद्रियानुभव का जो मामला होता है उसके शास्त्र के रूप में इस सौंदर्य शास्त्र की शुरुआत हुई। बाद में इस सौंदर्य शास्त्र के स्वरूप को लेकर के बहुत तरह के लोगों ने विचार किए कि हम जो है कलाएं हैं, इन कलाओं के द्वारा हम ज्ञान की प्राप्ति करते हैं। साहित्य से और ललित कलाएं जो है ये खाली मनोरंजन ही नहीं करती, ये एक प्रकार का ज्ञान भी देती है। तो ये धारणा धीरे धीरे पश्चिम में और पश्चिम के जो दार्शनिक थे उनके बीच में घर करने लगी। इसी में हीगल ने एक बात कही कि उन्होंने ये कहा कि सौंदर्य शास्त्र ललित कलाओं का दर्शन है। माने ललित कलाएं जितनी हैं उन ललित कलाओं के माध्यम से जिस सौंदर्य की अभिव्यक्ति होती है उस सौंदर्य का जो दर्शन है वो जो है वो सौंदर्य शास्त्र है। अब ललित कलाएं कौन सी है? तो ललित कलाएं जो है उनके अनुसार पांच है, जिसमें स्थापत्य, मूर्ति, चित्र, साहित्य और संगीत। आजकल सिनेमा और फोटोग्राफी को भी ललित कलाओं में गिना जाने लगा है। इन सब में माध्यम की भिन्नता है। और हीगल ने यह कहा कि जिसका माध्यम जितना स्थूल होता है वो थोड़ी कमज़ोर कमज़ोर कला है, और जिसका माध्यम जितना ही सूक्ष्म होता है वो कला उतनी ही श्रेष्ठ है। और इसलिए उन्होंने कहा कि संगीत जो है सबसे श्रेष्ठ कला है, क्योंकि इसका माध्यम स्वर है। और उसके बाद में जो साहित्य का स्थान आता है जिसका माध्यम शब्द है, इसी तरह जो मूर्ति है इसका माध्यम पत्र है, और इसी तरह तूलिका चित्रकला का है, स्थापत्य में भरम भवन निर्माण की सामग्री वगैरह वगैरह। ये जो माध्यम है इन माध्यमों के आधार पर इनकी श्रेष्ठता और निम्न स्तर की हमको पता चलता। अब ये हुआ कि इस माध्यम इम्पोर्टेंट कितना, माध्यम कितना महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर सौंदर्य शास्त्रियों की दो मान्यताएं हैं। एक तरह के सौंदर्य शास्त्री कहते हैं कि माध्यम का हम ध्यान नहीं रखते, माध्यम को हम छोड़ देते हैं और माध्यम को दरकिनार करने के बाद भी जो सौंदर्य होता है उस सौंदर्य की का विश्लेषण और उस सौंदर्य की व्याख्या सौंदर्य शास्त्र का विश्लेषण हो सकता है। मसलन एक चित्र है, रीतिकाल में बहुत सारी कविताएं लिखी गई, तो बिहारी ने एक कविता लिखी और साथ में एक चित्रकार ने उसी तरह की नायिका का एक चित्र बना दिया। दोनों के माध्यम अलग है, लेकिन दोनों जिस सौंदर्य की अभिव्यक्ति कर रहे हैं वो तो एक ही है। इसी तरह भक्ति काल में भक्त कवियों ने कविताएं लिखी और उसी तरह से मूर्ति बन गई, या बहुत सारे इस तरह का जो माध्यम है वो महत्वपूर्ण नहीं होता। तो माध्यम को दरकिनार करके आप सिर्फ ये देखो कौन सी चीज़ सुंदर है। तो दो प्रश्न सौंदर्य शास्त्र में महत्वपूर्ण होता है कि क्या तो सौंदर्य है और क्या कला है, क्योंकि हीगल ने कहा कि ललित कलाओं का दर्शन है, तो ललित कला कौन सी है? तो बाकी जो कलाएं हैं, जो ललित कलाएं नहीं हैं, वो कला ही नहीं है, वो वो चूंकि दूसरा काम है उनका, तो वो जो है शिल्प है वो। तो शिल्प और कला में भी भारतीय चिंतकों ने भी भेद किया है। तो जो ललित कलाएं में, कला में क्या कला है? माध्यम कला नहीं है, माध्यम से अलग कला है। लियोनार्डो दा विंची ने जब चित्र बनाया तो मोनालिसा की उस रंग में, रोगन में, उसमें कला नहीं है, उसके अंदर कुछ कला है। ताजमहल में भी कुछ अंदर और कला है, सूर्य मंदिर में भी कुछ कला का रूप अलग है। कामायनी के अंदर कला सिर्फ शब्दों में नहीं है, उसके भीतर कहीं है। तो ये जो माध्यम को छोड़ करके और तब इन पांचों में, पांचों ललित कलाओं में जो सामान्य चीज़ें होती है, इन सामान्य चीज़ों के ऊपर जो विचार है वो भी तो किसी शास्त्र को करना चाहिए। आपने काव्य शास्त्र का अध्ययन कर दिया, मूर्ति वाले ने उसका अपना अलग शास्त्र लिख दिया, संगीत का अपना अलग शास्त्र लिख दिया। तो चिंतन के स्तर पर ये सब मिलकर के क्या कोई ऐसा शास्त्र बन सकता है जो सभी कलाओं पर लागू होता है? तो ये सौंदर्य शास्त्र इस रूप में हमारे सामने आया कि ये ललित कलाओं का दर्शन है, और चूंकि ललित कलाओं का दर्शन है इसलिए इसके अंदर ये छोटी-छोटी जो बातें हैं, इसने ऐसा लिखा, ये पात्र ऐसा हुआ, खराब हुआ, अच्छा हुआ, मैं होता तो ऐसा कर देता, ये रचना 1917 में लिखी गई या 30 में लिखी गई, 50 में लिखी गई, ये 21वीं शताब्दी की रचना, ये सब चीज़ें गौण हो जाती है और उसके भीतर निहित जो एकता है उसकी तरफ हम ध्यान आकर्षित करते हैं। तो ये दो चीज़ें बहुत महत्वपूर्ण है सौंदर्य शास्त्र को समझने के लिए, और इसलिए माध्यम के बावजूद, माध्यम की भिन्नता के बावजूद इन ललित कलाओं के में जो समानताएं हैं उन समानताओं का अध्ययन सौंदर्य शास्त्र करता है, और वो वो समानता का अध्ययन भी दर्शन के स्तर पर होना चाहिए, व्यवहारिक विश्लेषण के स्तर पर नहीं होना चाहिए। इसलिए दर ये एक दार्शनिक विधा है, इस रूप में हम सौंदर्य शास्त्र की प्रारंभिक समझ विकसित कर सकते हैं।
कला के संबंध में एक और शब्द चलता है कारीगरी। जो दिया हुआ काम होता है कि आप ऐसे करो, उस काम को कुशलतापूर्वक करना कारीगरी। आपको ये कहा कि आप पेन बना दीजिए तो आपने पेन बना दिया, आप किताब छाप दीजिए, आपने अच्छी तरह किताब छापी, इसको आपने ठीक से रखा, ये बाहर निकला हुआ है, ये ये कारीगर सही नहीं है, ये या अक्षरों की बुनावट कैसी होगी, ये शिल्प है और शिल्प कला नहीं है। लेकिन कलाकार को वो शिल्प आना चाहिए। यदि कलाकार को वो शिल्प नहीं आता तो उसके अंदर कला नहीं आएगी, लेकिन कलाकार जो है वो कारीगर से अलग होता है। दिए हुए काम किया आपने, बहुत अच्छी तरह से किया, आपको ये बनाना था, आपने बनाया, गाय को देखा, आपने गाय बना दी, तो वो कला नहीं है। इसके माध्यम से कलाकार कुछ और सृजित कर रहा होता है, उसके मन में कुछ एक नया सी, नई सी बात हो रही होती है कि वो इसके माध्यम से वो कुछ कहना चाहता है। वो जब तक कुछ कहना नहीं होएगा, जब तक वो कुछ नया नहीं होएगा, तब तक वो कला की श्रेणी में नहीं आएगी, तब तक वो कारीगरी की श्रेणी में आएगी और तब तक वो शिल्प होएगा, इसलिए तब तक वो सौंदर्य शास्त्र की श्रेणी में नहीं आ सकता। सौंदर्य शास्त्र के विषय में ये जो कलात्मकता है, ये कलात्मकता ज़्यादा ज़रूरी है। इसलिए दो शब्द चलते हैं, एक बनाना और एक रचना। एक चीज़ है जो आपने बनाई, आपने निर्माण किया, एक टेबल देखी और आपने एक टेबल बना दी, तो ये जिसको प्लेटो कहता है ये अनुकरण है। जैसा प्रकृति में चीज़ थी वैसी की वैसी चीज़ आपने बना दी। एक जो है जैसे मनुष्य है, मनुष्य पैदा हो जाता तो किसी ने के मन में पहली पहली बार जब आया कि मुझे ना कोई ऐसी चीज़ बनानी, मसलन जूता है, तो जूता जो है, जूते को देखा और जूता बना दिया, ये निर्माण है, ये सृजन नहीं है ये। लेकिन पहली पहली बार किसी व्यक्ति के मन में ये आया होगा, कभी तो आया होगा सभ्यता के विकास में कि ये जो नंगे पांव चलना है ये ठीक नहीं है और ये पैरों को बड़ी तकलीफ होती है, कांटे चुभ जाते हैं, कुछ ऐसी चीज़ बने जिसे जिससे जो है ना पैर आराम पाए। तो उस जो व्यक्ति ने जो बनाया था वो कला है, क्योंकि उसके मन में पहली बार है, वो रचना है। और इसी तरह ईश्वर के मन में आया कि एक मनुष्य जैसा कुछ बनाया जाए, एक कुछ बनाया जाए आदमी जो हंसे बोले बात करे सब सब चीज़ें सब, तो वो इसलिए कई बार कुछ विचारकों का, सौंदर्य शास्त्रियों का कहना है कि ईश्वर जो है सबसे बड़ा कलाकार है, क्योंकि वही सृष्टि का सृजन करता है, वही सृष्टि को, को जो, को जो कल्पना करता है। और उसके बाद में आपके सामने जैसे भक्ति काल के कवियों में कहा ना कि भगवान तो बड़ा कारीगर है, उसने दो चमकने वाले रखे, एक, एक ताता, एक गर्म है और एक ठंडा है, तो सूर्य और चंद्रमा दोनों अलग-अलग उनकी प्रकृति है, भगवान ने कैसे बनाया होगा। तो वो हैरान है, दादू बहू हैराना, तो हैरान होते हैं हम उस कलाकार की कलाकारी को देख करके। तो कला बनाना नहीं है, कला रचना है, और जब रचना है तो वो नई है, और नई है तो उसकी अनुकृति नहीं हो सकती। इसलिए ताजमहल जैसा दूसरा ताजमहल नहीं बन सकता। आप जिस समय गीत गा रहे हो उस समय जो गा दिया वो गा दिया, दोबारा आप गाएंगे तो वही गाना आप उस तरह से कभी भी नहीं गा सकते, क्योंकि उसमें कलाकार की वो सब चीज़ें आ गई। उसके देख करके जो दूसरा नकल करता है उसमें वो बात आ ही नहीं सकती। इसलिए कला की विशेषता होती है कि वो नई होती है और उसका पुनरुत्पादन नहीं हो सकता। जिन जिन चीज़ों का निर्माण होता है वो फिर उसका आप निर्माण कर सकते हैं। इसलिए गोदान एक ही है, कामायनी एक ही है, अंधेरे में एक ही है, या अज्ञेय का दूज का चांद बड़ी तीन पंक्तियों की कविता है तो वो दूज का चांद इकलौता ही है। इसके अलावा किसी ने दूज का चांद नहीं लिखा। स्वयं अज्ञेय ने भी दूज का चांद पर दोबारा कविता नहीं लिखी। तो जो रचना ऐसी होती है, जो संगीत की संरचना होती है या मूर्ति कला बनती है या चित्रकला बनती है, वो एक ही बार बनती है, क्योंकि एक ही बार उसका सृजन होता है। और इसलिए सृजन की जो मानसिकता होती है उसका अध्ययन सौंदर्य शास्त्र का विषय है। इसलिए बनाना और रचना करना, इन दोनों शब्दों के माध्यम से हम सौंदर्य शास्त्र की विशेषताओं को थोड़ा बहुत समझ सकते हैं। इस रचना का जो शास्त्र है वो सौंदर्य शास्त्र है। हालांकि इस शास्त्र को पढ़ करके कोई कलाकार नहीं बन सकता। आपने शास्त्र की जानकारी प्राप्त कर ली, समझ भी प्राप्त कर ली, लेकिन इससे आप कलाकार नहीं बनोगे। कलाकार बनने के लिए कुछ अलग चीज़ों की जरूरत है। एक और बात जो सौंदर्य शास्त्र के संबंध में बड़ी महत्वपूर्ण है कि जब हम ये कहते हैं कि हर कृति विशिष्ट होती है, उस जैसी दूसरी रचना वापस नहीं हो सकती, वो एक अलग है बिल्कुल। तो जब सारी रचनाएं अलग-अलग है, जब गोदान अलग है और कामायनी अलग है, तो इन दोनों को मिलीजुली मिला करके हम कैसे एक शास्त्र बना सकते हैं? जब ताजमहल बिल्कुल ही अलग तरह की कृति है और दूज का चांद की तीन पंक्तियां बिल्कुल ही अलग अलग तरह की कृति है, तो कोई ऐसा शास्त्र कैसे बन सकता है जो ताजमहल पर भी लागू हो और दूज का चांद पर भी लागू हो? ये एक तरह का प्रश्न वो उठाते हैं और इसलिए कहते हैं कि आप कला का आस्वाद कर सकते हो, लेकिन उसके बारे में कोई सिद्धांत निर्मित नहीं कर सकते। आप ताजमहल को देखिए, आप मुग्ध होइए, आप दूज का चांद पढ़िए और आप अज्ञेय पे मुग्ध होइए और आपको लगे कि हाँ ये अच्छा है, ये अच्छा नहीं है, जो भी आपके मन में मानसिक प्रतिक्रिया आती, माने एक कृति का आप आस्वाद कर सकते हो, उस रचना के बारे में बात कर सकते हो, लेकिन सामान्य सिद्धांत आप निर्मित नहीं कर सकते। सौंदर्य शास्त्रियों ने इसका जवाब दिया, कहा नहीं ऐसी बात नहीं है, कुछ चीज़ें ऐसी होती है जिनके बारे में हम सामान्य सिद्धांत बना सकते हैं।
सौंदर्य शास्त्री कहते हैं कि कला रचना में कुछ बातें समान होती है, ऐसा नहीं है कि एक कृति का या एक रचनाकार का आपस में कोई रिश्ता नहीं होता। मसलन प्रत्येक रचना का एक रचनाकार होता, माने कोई भी ऐसी आपके कृति, ताजमहल को किसी ने कल्पित किया होगा या सूर्य मंदिर की किसी ने कल्पना की होगी, एक मेहनत की होगी, पहले उसके दिमाग में बना होगा कि मुझे इस तरह की रचना करनी है, तब वो रचना की। तो रचना से पहले एक कल्पना उसके मन में आती है और तब वो रचना यथार्थ रूप में आती है। अब यदि कोई रचनाकार, रचनाकार तो उसके लिए चाहिए ही चाहिए, चाहे वो वो रचनाकार चाहे जिस माध्यम का उपयोग करे, चाहे तूलिका का उपयोग करे, कैनवास का उपयोग करे, शब्दों का उपयोग करे या स्वर का उपयोग करे, वो चाहे जिन साधन, ये तो साधन है, ये बाह्य उपकरण है कलाकार के लिए। कलाकार असल में भीतर से वो एक तरह की कल्पना कर रहा होता है, तो वो कल्पना बड़ी ज़रूरी, उस कल्पना के बिना वो नहीं होता। मसलन प्रेमचंद ने गोदान में होरी की कल्पना की या कामायनी में श्रद्धा और मनु की कल्पना की जयशंकर प्रसाद ने। तो ये कल्पना करने वाला एक व्यक्ति, एक कर्ता, एक लेखक, एक रचनाकार सारी कलाओं के अंदर होता है। अब इस लेखक की मानसिकता क्या होगी, इसकी रचना करते समय लेखक कैसे सोचता है, उसकी ये एक थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है। एक युग के रचनाकार एक ही तरह की बात सोचते हैं, दूसरे युग के रचनाकार दूसरी तरह की बात क्यों सोचते हैं, कला में परिवर्तन क्यों होता है, विकास क्यों होता है, ये सारी सौंदर्य शास्त्रीय जो प्रश्न है वो इसके अंतर्गत आता है कि एक रचनाकार होता है जो कल्पना करता है और अपनी उस कल्पना को मूर्तिमान रूप में हमारे सामने रखता है, इसलिए एक कलाकार सभी कला में होता, कलाओं में होता है। दूसरी चीज़ होती है पाठक। हर रचना का आप जो है आ, आप किसी को बताना चाहते हो, किसी को सुनाना चाहते हो कि मैंने ये लिखा, अब आप इसको सुनिए। अपने युग के पाठकों को वो सुनाना चाहता है, कई बार उसके उस युग के पाठक उसको नहीं समझ पाते। भवभूति ने कहा कि भाई बहुत काल जो है वो अनंत है और पृथ्वी भी विपुल है, कोई मेरा समान धर्मा होएगा जो मेरी रचना को सराह सराहेगा। तो हम किसी को संबोधित करते हैं और उसके बाद दूसरा व्यक्ति उसको देखता है। देखने के बाद में उसके मन में भी वही भाव आते हैं कि कोई दूसरे भाव आ जाते हैं, या एक ही तरह से पिछले 500 साल से सूरदास की कविताओं को या मीरा के भजनों को लोग इसी तरह देखते रहे, या उनमें थोड़ा बहुत कोई परिवर्तन हुआ। सो मीरा के समय में लोग अलग तरह से उसका अर्थ करते थे, आज अलग तरह से अर्थ करते हैं, लेकिन एक सहृदय होता है और जिसको होता है कि भाई जो सहृदय नहीं है उसे हमको कविता निवेदन नहीं करना। इसी तरह कहते हैं कि वैयाकरण जो है वो कविता नहीं समझ सकते, व्याकरणों वालों को नहीं समझ सकते। ये कुछ विशेषताएं होती है। सहृदय की एक उदाहरण है हमारे भारतीय काव्य शास्त्र में। वो कहते हैं सहृदय ऐसा ऐसा होना चाहिए। हर व्यक्ति हर रचना का सहृदय नहीं हो सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि एक कोई व्यक्ति इन सारी कलाओं को समान रूप से समझ सके। हो सकता न समझे, लेकिन एक कोई सामान्य बातें इस पाठक के बारे में भी हम निर्धारित कर सकते हैं कि इसका एक दर्शक होता है। और ये जो दर्शक है, ये सामान्य सड़क पर चलने वाले व्यक्ति की तरह नहीं होता, वो संवेदन शून्य होता है। हम चीज़ों को ऐसे ही देख लेते हैं कि यहाँ ये कुछ है, लेकिन जब हम किसी कृति को देख रहे होते हैं तब हम पूरी अंतर चेतना से, पूरे हमारे विवेक से, पूरे हमारे विचार से, भाव से, दर्शन से, सब चीज़ों के अंदर हम भागीदार बनते हुए उस रचना को देख रहे होते हैं। इसलिए जो जो पाठक होता है, जो सहृदय होता है, वो सभी रचनाओं का होता है और इसलिए वो भी बहुत महत्वपूर्ण है। तीसरी बात जो इसमें जो सामान्य है वो यह कि कृति तो आप बनाते ही हो, एक चीज़ का निर्माण तो करते ही, एक रचना आपके सामने आती तो ये कृति महत्वपूर्ण होती है। वो कृति कैसी है, वो कृति बड़ी है, छोटी है, अच्छी है, बुरी है, बच्चों पर अच्छा प्रभाव डालती है, स्त्रियों पर बुरा प्रभाव डालती है, नौजवानों पर अलग तरह का प्रभाव डालती है, तो वो एक तरह से आपके सामने एक रचना आ जाती है। और जैसे प्रकृति में पेड़ पौधे, वनस्पति, जीव जंतु, अनेक प्रकार की चीज़ें पाई जाती है, ये प्रकृति की रचनाएं हैं। इसी तरह साहित्य में भी अलग अलग तरह की कृतियाँ, किताबें पृथ्वीराज रासो से लगा करके आज तक बहुत सारी किताबें, बहुत सारी कविताएं, उपन्यास, नाटक सब लिखे गए। संगीत में बहुत सारी बंदिशें हमारे सामने आ गई। चित्रकारों, चित्रकला के लोगों ने बहुत चित्र हमारे देश में या विदेश में बना दिए। इसी तरह मूर्तियाँ भी बहुत स्थापित हो गई, भवन भी बहुत तरह के हो गए, कई आश्चर्य हमारे सामने आ गए। तो एक रचना हमारे सामने आती है। इस रचना में कुछ चीज़ें सामने, मसलन जैसे हम हमारा घर है, दो कमरे हैं, बाथरूम है, सब चीज़ें हैं, लेकिन आप वो ताजमहल को घर की तरह से नहीं देखते। ताजमहल आपका मकान नहीं है कि साहब इसमें सोने की तो कोई जगह ही नहीं, वो एक सौंदर्य है और सौंदर्य को आप उस उपयोगिता की दृष्टि से नहीं करते। तो उस कृति का अध्ययन, ये भी सौंदर्य शास्त्र का। तो तीनों चीज़ें सब में होती है, चाहे जो आप माध्यम रखें, उसमें रचना उसका कर्ता होएगा, उसका आस्वाद करने वाला होएगा और उसकी कृति और वो कृति होएगी। ये तीनों चीज़ें आवश्यक। अब ये तीन चीज़ें सामान्य है तो इन तीनों में संभव है कि बहुत सारी चीज़ें समान हो, और इसलिए सौंदर्य शास्त्री ढूंढने की कोशिश करते हैं कि इन तीनों से जुड़े हुए कौन-कौन से ऐसे शास्त्र हैं, सिद्धांत है जो हम बना सकते हैं और सौंदर्य शास्त्रियों ने बनाए, जो सब कलाओं पर लागू लागू भी होते हैं। कई बार उनमें असंगति भी होती है। आप कह सकते हैं कि इसमें अतिव्याप्ति और अव्याप्ति का दोष है। आपने जो ये सिद्धांत बनाया है ये एक कला पे लागू होता है, दूसरी कला पे लागू नहीं होता। मसलन मसलन सार्थक रूप या जैसे अमूर्तन, अमूर्तन का एक सिद्धांत है। अमूर्तन स्थापत्य कला में हो ही नहीं सकता, क्योंकि वहाँ तो आपको एक ठोस मूर्ति चाहिए, या मूर्ति कला में नहीं हो सकता आपका अमूर्तन। अमूर्तन आप ज़्यादा से ज़्यादा चित्रकला में कर सकते हो, साहित्य में अमूर्तन कर सकते हो, संगीत में आप अमूर्तन कर सकते हो, बाकी पे लागू नहीं होता। तो ये कोई आवश्यक नहीं है कि इनके सारे सिद्धांत सभी कलाओं पर लागू हों, लेकिन एक से अधिक कलाओं पर लागू होते हैं और उनके कलात्मक पक्ष पर निर्भर होते हैं। इसलिए सौंदर्य शास्त्र में सौंदर्य शास्त्र संभव है, ये सौंदर्य शास्त्रियों ने तर्क दे करके स्थापित किया। इसी तरह से कुछ सामान्य चीज़ें हैं जिसको हम सौंदर्य शास्त्र दृष्टि से मान सकते हैं, जिसमें से पहला हम इस पर भी बात कर सकते हैं, सभी कलाओं का संबंध समाज से होता है। तो समाज से कला का जो रिश्ता है, उस रिश्ते की तलाश भी सौंदर्य शास्त्र में हो सकती है। और तब हम ये देखते हैं कि एक तरह की जो रचनाएँ हैं वो सभी कलाओं में अभिव्यक्त हो रही होती है। जब भक्ति अभिव्यक्त हो रही होती है कविता में, तब मंदिरों में, मूर्तियों में और चित्रकला में भी आती है। जब रीतिकाल आता है तो रीतिकाल सभी कलाओं के अंदर कमोबेश रूप में आ जाता है। तो साहित्य और समाज का जो रिश्ता है, इस रिश्ते से ये तय होएगा कि कौन सी प्रवृत्ति आपके इस साहित्य में आएगी। दूसरी जो बात है कि सारी कलाएं सौंदर्य की अभिव्यक्ति करती है। सब कलाएं किसी काम के लिए नहीं होती। माने कोई भवन ऐसा नहीं बन, भवन निर्माण कला का कोई ऐसा भवन नहीं बनाएगा जो कहेगा कि ये तो मेरे रसोई का काम करेगा या हम खाना बनाएं। सभी कलाएं सौंदर्य की अभिव्यक्ति करती है और सौंदर्य की अभिव्यक्ति करने के लिए ही वो कलाकार निर्माण करता है। मिस्र के पिरामिड है वो सुंदर है, कोणार्क का मंदिर हमको सुंदर लगता है, और हमें महाभारत या रामायण या आज की जो, आज के जो कवियों की रचना है ये हमको सुंदर लगती है। कवि अच्छी तरह से अपना बात कहते हैं। टूटी हुई बिखरी हुई शमशेर बहादुर सिंह ने मन लगा के एक सौंदर्य की सृष्टि की। तो आपको जो अच्छी लगने वाली जो सौंदर्य है उसके, तो सौंदर्य क्या होता है, कौन सी चीज़, क्या मन को आकर्षित करने वाली चीज़ सौंदर्य है? हो सकता है कि विकर्षण पैदा हो तो विरूपता का सौंदर्य शास्त्र भी पश्चिम में बना है। तो ये जो सौंदर्य का की जो अवधारणा है वो भी बदलती रहती। छायावाद में सौंदर्य की जो अवधारणा थी वो प्रगतिवाद में सौंदर्य की अवधारणा नहीं है, या आज सौंदर्य की वो अवधारणा नहीं है। आज हम विचार में भी सौंदर्य मानते हैं, छायावाद में भाव में सौंदर्य माना जाता था। तो ये जो सौंदर्य संबंधी चिंतन लगातार लगातार होता आ रहा, हालांकि इसमें विकास होता है, परिवर्तन होता है। सौंदर्य शास्त्र में इस परिवर्तन पर विचार किया जाता है और इस प्रश्न पर विचार होता है कि आखिर सौंदर्य होता क्या है। क्या संसार में जितना सौंदर्य है वो सभी कलाओं में अभिव्यक्त हो गया, या अभी सौंदर्य की कुछ चीज़ें बची हुई है जिसकी अभिव्यक्ति आने आगे आने वाला मानव समाज करेगा।
तो सिद्धांत रूप से तो यही माना जाता है कि सौंदर्य अभी अशेष है, आप उसके संपूर्णता में अभिव्यक्ति कर ही नहीं सकते, इसलिए उसकी गुंजाइश आगे आने वाले लोगों के लिए भी गुंजाइश बनी हुई। इसी तरह से कौन सी चीज़ कला है, तो दो प्रश्न बड़े केंद्रीय महत्व के बन जाते हैं कि सौंदर्य क्या है और कला क्या है। कहाँ पर कला सौंदर्य की अभिव्यक्ति करती है, कहाँ पर कला सौंदर्य की अभिव्यक्ति नहीं करती। कला से वाणिज्य भी होता है, व्यापार भी होता है, एक कलाकृति लाखों करोड़ों रुपयों में, डॉलर में बिकती है, लेकिन उसके कारण उसका सौंदर्य नहीं होता। सौंदर्य बिल्कुल एक अलग धारणा से निर्मित होता है और कलाकार उस सौंदर्य के पीछे भाग रहा होता है। एक स्वप्न की तरह से कलाकार के पास वो सौंदर्य होता है और जिसको वो देख करके उसे चित्रित करता है और उसे अभिव्यक्त करता है। इसलिए दो प्रश्न सौंदर्य शास्त्र के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सौंदर्य शास्त्र की जो अवधारणा है ये माना जाता है कि पश्चिम की है और भारत में ये सौंदर्य शास्त्र की हमारे कोई परंपरा नहीं है। भारत में तो ये चीज़ पश्चिम आई, आधुनिक युग में भी पश्चिम से आयातित होकर के और सौंदर्य शास्त्र हमारे उसमें भी आया। भारतीय दर्शन के अनुसार तो ब्रह्म अखंड है और वो माया के रूप में खंड खंड दिखाई देता है और कला माया के पांच कंचुकों में से एक है। कंचुक का अर्थ है आवरण। माया इन कंचुकों में लपेट कर ही शिव को जीवन देती है। ये कंचुक हैं काल, नियति, राग, विद्या और कला। इसी तरह छह अपरिग्रह, छह परिग्रह है माया, कला, गुण, विकार, आवरण, अंजना। ब्रह्म अखंड है परंतु माया के कारण उसकी अखंडता खंड रूप में दिखाई देती है और यही कला है जो अखंड को खंडों में बनता हुआ दिखलाती है। खंड रूप में आते ही खंडों के बीच परस्पर संघर्ष आरंभ हो जाता है। हालांकि खंड अखंड में मिलना चाहता है परंतु माया और कला इन्हें मिलने से रोकती है। भारतीय दर्शन में किसी देवता को, जिस देवता में सोलह कलाओं का निवास होता है, उसे पूर्ण कला मूर्ति कहा जाता है और उसके वैभव जैसा माना जाता है कि कृष्ण में ये सारी कलाएं समाहित थी, तो कृष्ण हमारे लिए महत्वपूर्ण देवता माना जाता है। इसी तरह हमारे यहाँ काव्य को विद्या और कला को उपविद्या कहा जाता है और कला सोलह होती है और विद्या चौंसठ होती है। तो ये अलग अलग तरीके का आ, हमारे चिंतन है। हमारे नाट्य शास्त्र में कहते हैं कि सभी का समन्वय हो जाता है। नाट्य में भरत ने जब नाट्य शास्त्र लिखा तो रंगशाला का भी विवेचन किया तो स्थापत्य हो गया, उसमें मूर्तियाँ स्थापित की, मूर्ति कला हो गई, रंग का निर्माण किया तो उसमें चित्र हो गया, संगीत हो गया, नृत्य हो गया और कविता हो गई। तो नाट्य में सब चीज़ों का सम, समन्वय है और फिर उसका अलग से विका, विकास हुआ। हालांकि कौशल वाली, श्रम वाली, शिल्प वाली कलाओं को हमने उसमें शामिल नहीं किया।
सौंदर्य शास्त्र और काव्य शास्त्र के अगर संबंध की हम बात करें तो काव्य शास्त्र प्राचीन शास्त्र है। चाहे भरत का नाट्य शास्त्र हो या भामे का अलंकार अलंकार हो, ये सब सौंदर्य शास्त्र से पहले। इसी तरह प्लेटो और अरस्तु ने जो अपना चिंतन किया था वो काव्यशास्त्रीय चिंतन कहलाता है। सौंदर्य शास्त्र की की शुरुआत ही अठारहवीं शताब्दी में हुई और प्लेटो अरस्तु बहुत पहले हो चुके थे। तो काव्य शास्त्र पुराना और सौंदर्य शास्त्र बाद का। दूसरी बात यह कि काव्य शास्त्र के अपने सिद्धांत हैं जो सौंदर्य पर लागू हो सकते हैं। जैसे हमारे रस की धारणा या आनंद की जो धारणा है, आप इसे सौंदर्य शास्त्रीय प्रतिमान की तरह से अन्य कलाओं पर भी आप लागू कर सकते हैं। हालांकि ये जो धारणा है, रस की जो धारणा है, ये काव्यशास्त्रीय धारणा है और भारत में ये काव्यशास्त्रीय परंपरा ज़्यादा बढ़ी और बाद में जाकर के जो नाट्यशास्त्र वाली जो परंपरा थी जिसमें सभी कलाओं का विवेचन होता है, वो परंपराएं आगे चल के विकसित नहीं हुई। आधुनिक काल में फिर सौंदर्य शास्त्र की थोड़ी सी चर्चा होती है जिसमें लेकिन सारे अधिकांश चिंतक ये मानते हैं कि सौंदर्य शास्त्र अलग है, हमारा काव्य शास्त्र अलग है। जयशंकर प्रसाद ने इसका विरोध किया और शुक्ल जी ने बहुत जोर से विरोध किया। उन्होंने कहा कि साहित्य कला नहीं है। उन्होंने लिखा, सौंदर्य शास्त्र में जिस तरह चित्रकला, मूर्तिकला आदि शिल्पों का विचार होने लगा, उसी प्रकार काव्य का भी। सबसे बेढंगी बात तो ये हुई और ये सब किया अभिव्यंजनावाद में। तो सारा उपद्रव, शुक्ल जी के अनुसार सारा उपद्रव काव्य को कलाओं के भीतर लेने से हुआ। इसी कारण काव्य के स्वरूप की भावना धीरे धीरे बेल बूटे और नक्काशी की भावना के रूप में आती चली गई। भारतीय काव्यशास्त्र को अगर अपन देखते हैं तो भारतीय काव्यशास्त्र का जो घनिष्ठ संबंध है व्याकरण से है और व्याकरण का अन्य ललित कलाओं से कोई संबंध नहीं होता या नित्य संबंध नहीं होता। आप संगीत में थोड़ा बहुत आप उसको स्वर के कारण जान सकते हैं, बाकी व्याकरण का सौंदर्य शास्त्र से कोई रिश्ता नहीं, क्योंकि अन्य ललित कलाओं से कोई रिश्ता नहीं। और भारत के संदर्भ में ये व्याकरण जो है बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए इस संबंध के कारण सौंदर्य शास्त्र की धारणा हमारे यहाँ विकसित नहीं हुई। जयशंकर प्रसाद ने इस बात का विरोध किया। उन्होंने भामे, दंडी और अन्य प्राचीन हमारे आचार्यों को उद्धृत करके ये कहा कि काव्य जो है वो कला नहीं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्रोचे का ने क्रोचे का बहुत विरोध किया था और इसलिए उन्होंने कहा कि ये सब जो गड़बड़ियां होती है वो काव्य को कला मानने के कारण हुई। और इसलिए उन्होंने लिखा, सौंदर्य शास्त्र में जिस प्रकार चित्रकला, मूर्तिकला आदि शिल्पों का विचार होने लगा, उसी प्रकार काव्य का भी। सबसे बेढंगी बात तो ये हुई और सारा उपद्रव काव्य को कलाओं के भीतर लेने से हुआ। इसी कारण काव्य के स्वरूप की भावना धीरे धीरे बेल बूटे और नक्काशी की भावना के रूप में आती गई। इसी से यहाँ वाग वैचित्र के अनुयायियों द्वारा चमत्कारवाद, वक्रोक्तिवाद आदि चलाए जाने पर भी इस प्रकार का वितंडतावाद नहीं खड़ा किया।
इधर हिंदी में भी काव्य मीमांसा के प्रसंग में कला शब्द की बहुत उद्धरणी होने लगी है। मेरे देखने में तो हमारे काव्य समीक्षा के क्षेत्र से जितनी जल्दी ये शब्द निकले उतना ही अच्छा, इसकी जड़ पकड़ना ठीक नहीं। ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का विचार है और जयशंकर प्रसाद का, जैसे मैंने आपको बताया, ये दोनों विचारक सौंदर्य शास्त्र को नहीं मानते, सौंदर्य शास्त्र को साहित्य के अध्ययन के लिए उपयोगी नहीं मानते, क्योंकि साहित्य सिर्फ सजावट का काम नहीं करता, वो भाव और विचार की अनुभूति या अभिव्यक्ति करता है। इसलिए ऐसा तो नहीं कहा जा सकता कि भारत में ललित कलाओं में आपसी समन्वय नहीं है। मसलन खजुराहो की जो मूर्तियां हैं, वो मूर्तियां एक तरह से नायिकाओं का चित्रण करती है। तो ये जो नायिकाएं हैं, जो रीतिकाल की नायिकाएं हैं, जो साहित्य की नायिकाएं हैं, तो जब साहित्य की नायिकाएं मूर्ति कला में आई और मूर्ति कलाओं को मिला करके सूर्य मंदिर, जो भव्य मंदिर बनाया जिसमें विज्ञान और कला दोनों का मिश्रण है कि सूर्य की रोशनी इधर से आएगी, इस समय ये प्रभाव पड़ेगा, तो बहुत ही वैज्ञानिक तरीके से सूर्य मंदिर का निर्माण किया गया और उसमें अन्य बहुत सारी कलाएं, जो सहायक कलाएं हैं, उन सहायक कलाओं का उपयोग किया। ताजमहल पर बहुत सारी कविताएं हिंदी का हिंदी में लिखी गई और इसी तरह संगीत के जो बंदिश होते हैं उसका साहित्य से बहुत गहरा रिश्ता है और उन्हीं बंदिशों के आधार पर नृत्यांगना नृत्य करती। तो नृत्य से साहित्य का संबंध है, संगीत से साहित्य का संबंध है, मूर्ति से साहित्य का संबंध है, चित्रकला से साहित्य का संबंध है। तो इन सारी कलाओं का आपस का समन्वय भारतीय साहित्य में और भारत में भी मिलता है और पश्चिम में तो इसका चिंतन वगैरह हुआ ही है। हालांकि बहुत ज़्यादा शास्त्रीय चिंतन सौंदर्य शास्त्र नाम लेकर के हमारे नहीं हुआ, हमारे यहाँ कला शास्त्र के रूप में इसका इसका विकास हुआ और नाटक के संदर्भ में जो भी चिंतन हमारा होता है उस चिंतन से आप सौंदर्य शास्त्र की व्याख्या कर सकते हैं। हमारा जो काव्य शास्त्र है वो सिर्फ काव्य की आलोचना नहीं है, वो एक तरह का चिंतन है और वो जो चिंतन है वो दर्शन के साथ है। हम जानते हैं कि अभिनव गुप्त जो है वो उनका एक, एक, एक दार्शनिक मत है और इसी तरह नाट्यशास्त्र की आलोचना करने वाले व्याख्याकारों के बीच में जो मतभेद है वो उनके दार्शनिक मतभेद के कारण है। तो हमारे यहाँ दर्शन बहुत महत्वपूर्ण है और उस दर्शन के कारण इन कलाओं का भेद या अभेद सबकी अभिव्यक्ति होती है। सौंदर्य शास्त्र का विकास आगे चल के कई रूपों में हुआ है, जिसमें मनोवैज्ञानिकों ने भी सौंदर्य शास्त्र का विश्लेषण किया, कुछ समाजशास्त्री और आर्थिक जो चिंतक थे उन्होंने भी साहित्य के सौंदर्य शास्त्र की चर्चा की, कलाकारों के अलावा राजनीतिज्ञों ने भी सौंदर्य शास्त्र पर बात की। तो साहित्य के बारे में, कलाओं के बारे में, चूंकि जैसा हमने कहा कि ये एक तरह का जो साहित्य है बहुत ही जनतांत्रिक विधा है और सारी कलाएं इस अर्थ में जनतांत्रिक विधा विधा होती है, क्योंकि आप सब देख सुन समझ सकते हो। और इसके कारण हर व्यक्ति इसके अंदर कुछ न कुछ योगदान देता है और उसके योगदान के कारण हमारा जो शास्त्र है वो ज़्यादा बारीकियों को अभिव्यक्त कर पाता है और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो पाता है। इसलिए एक कला का व्यक्ति दूसरी कलाओं पर भी टिप्पणी करता है और वो जो टिप्पणी है उससे उस चिंतन को तो बल मिलता ही है, उस कला को समझने में भी बल मिलता है। मान लीजिए कोई चित्रकला का विचारक है और उसने कुछ ऐसी बात कही जो साहित्य पर भी लागू होती है, तो हम उसका अध्ययन करते हैं। मसलन बिंबवाद है, बिंबवाद, बिंब जो है चित्र बनता है, चित्र चित्रकला का काम है। लेकिन साहित्य ने भी बिंबवाद को देखा, हम भी एक चित्र बनाते हैं शब्दों के द्वारा, और वो शब्दों के द्वारा जो चित्र बन बनता है वो उस उससे हमारा प्रतिस्पर्धा है, उससे जो चित्रकला से। तो जिसको चित्रकला अच्छी आती है उसकी कविता में बिंब अच्छे होते हैं। मसलन शमशेर बहादुर सिंह चित्रकार भी थे बहुत अच्छे और उन्होंने कविता भी लिखी, तो उनकी कविता में बिंबात्मकता ज़्यादा है। जिनको चित्र की समझ नहीं है उनकी रचनाओं में वो नहीं मिलता। इसी तरह जिसको मूर्ति की या नृत्य की या और कलाओं की जिसको समझ है, उतनी ही उसके उसके शास्त्र में, उसके विचार में, उसके चिंतन में एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। इस तरह सौंदर्य शास्त्रीय अध्ययन की दृष्टि से यदि हम साहित्य को देखेंगे, अन्य कलाओं से जोड़ करके जब हम देखेंगे, उसकी विशेषताओं को देखेंगे, तो साहित्य के कई नया अर्थ उद्घाटित होगा, जो साहित्य की आलोचना या साहित्य का इतिहास या सिर्फ काव्य शास्त्र से संभव नहीं हो पाएगा। इसलिए ये दृष्टि भी हमें समझने में महत्वपूर्ण योगदान दे सकती है।